हाय एवरीवन आज हम लोग बात करेंगे agile के बारे में। agile कहाँ से शुरू हुआ? agile माइंडसेट क्या होता है? agile रोल्स agile में कैसे प्लान करते हैं? और agile में क्या क्या इवेंट्स होते हैं? क्या क्या डॉक्यूमेंट्स बनाने होते हैं? agile का एस्टिमेशन भी थोड़ा अलग होता है तो हम वो भी बात करेंगे। तो चलिए आज शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, agile है क्या? हुआ क्या बहुत टाइम पहले आप इसके लिए agile manifesto dot O R G search करिए गूगल पे जाओ और अभी सर्च करो agile मैनिफेस्टो। तो मैं बता देती हूँ agile का थॉट प्रोसेस। कुछ लोग इकट्ठे हुए, बहुत सारे प्रोग्रामर्स वो इकट्ठे हुए और उन्होंने कहा अब अभी काम नहीं चलेगा जिस तरीके से प्रोजेक्ट मैनेजमेंट चल रहा है सॉफ्टवेयर में। क्योंकि सॉफ्टवेयर में क्या था, प्रोग्रामर्स आए सबसे पहले, हम लोगों ने प्रोग्रामिंग शुरू करी, वहीं से सब लोग निकले हैं। नाउ जब ये प्रोग्रामर्स थे, these are intelligent people, अच्छे अकल वाले लोग थे। If you look at Facebook founder, सब लोगों पे अच्छी अकल थी। अब क्या हुआ कि प्रोग्रामर्स तो आ गए एक साथ, पर जो मैनेजर्स थे उनके, मैनेजर नाम की स्ट्रीम नहीं थी। तो मैनेजर्स कहाँ से आए? प्रोजेक्ट मैनेजर्स कंस्ट्रक्शन से आए, ऑयल एंड गैस से आए। अभी ये जो मैनेजर्स आए, इनको नहीं आता था प्रोग्रामर से डील करना। पहले वो अपने फील्ड में जो जो अपने टीम से डील करते थे वो थोड़ा अलग था, क्योंकि उनका स्किल सेट अलग था। अभी आप कंस्ट्रक्शन में हो तो आपको कौन चाहिए, ईंटें लगाने वाला या फिर इलेक्ट्रिसिटी वाला बंदा। अभी क्या हुआ कि यहाँ पे आ गए प्रोग्रामर्स और प्रोजेक्ट मैनेजर वहीं से आया, कंस्ट्रक्शन से आया, ऑयल एंड गैस से आया। तो प्रोग्रामर्स बहुत दुखी हो गए, ऑटोक्रेटिक एटीट्यूड। आप पहले ब्लू कॉलर वर्कर्स से बात कर रहे थे जो प्रोजेक्ट मैनेजर्स थे, now these people are white collar. इन लोगों में दिमाग है, अकल है, सारा सॉफ्टवेयर यही बना रहे हैं, प्रोजेक्ट मैनेजर को सॉफ्टवेयर बनाना नहीं आता। तो दोनों दोनों तरफ बहुत ज़्यादा लड़ाई लड़ाई टाइप हो गई। प्रोजेक्ट मैनेजर्स को डर लगता था सॉफ्टवेयर इंजीनियर से, सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स बात नहीं मानते थे प्रोजेक्ट मैनेजर की, क्योंकि उन्हें लगता था कि काम हम करते हैं, सॉफ्टवेयर हम बनाते हैं और प्रोजेक्ट मैनेजर लोगों से बात करके सारा रिकग्निशन ले लेता है। कॉन्ट्रैक्ट नेगोशिएशन में इतना टाइम लग जाता है और फिर जब सॉफ्टवेयर बनता है उसमें इतने सारे फ्लॉज हो जाते हैं क्योंकि रिक्वायरमेंट चेंज हो जाती है, हम टाइम लगा देते हैं रिक्वायरमेंट फाइनलाइजेशन करने में। तो All of these you know big heads वो सब इकट्ठे हुए, उन्होंने कहा अब हम लोग agile we we should go towards agile हम लोग agile प्रिंसिपल्स लिखेंगे, agile थॉट प्रोसेस लिखेंगे और हम लोग उसके ऊपर काम करेंगे। So there was this manifesto जो लिखा गया, जो आपकी स्क्रीन पे है, इसमें देखिए क्या लिखा हुआ है, individuals and interactions over processes and tool, working software over comprehensive documentation, custom collaboration over contract negotiation, responding to change over following a plan. While there is a value in the items on the right, we value the items on the left more. So इसका मतलब क्या हुआ कि इंडिविजुअल्स एंड इंटरेक्शंस को हम लोग ज़्यादा फेवर करेंगे बजाय प्रोसेस एंड टूल्स में जाने के। वर्किंग सॉफ्टवेयर होना चाहिए बजाय हम लोग डॉक्यूमेंटेशन करते रहे करते रहे, मैनुअल लिखते रहे। सॉफ्टवेयर तो काम करना चाहिए, तो सॉफ्टवेयर पे ज़्यादा फोकस होगा। हम लोग कस्टमर की रिक्वायरमेंट को अंडरस्टैंड करके आराम से उसको नया बना सकते हैं। कॉन्ट्रैक्ट नेगोशिएशन में इतना टाइम ना वेस्ट करो, we want to be with customer. और रिस्पॉन्डिंग टू चेंज, चेंज होता है। सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री मैच्योर नहीं है, इसमें लोगों को पता ही नहीं करना क्या है, शुरू शुरू की बात है, उनको पता ही नहीं है अचीवेबल क्या है। तो अचीव करने के लिए जब वो सामने स्क्रीन देखेंगे, और मैंने खुद भी देखा है, आई मैं आई ओ सी एल के साथ काम कर रही थी, I O C L oil and gas के you know owners हैं, बट उन्हें सॉफ्टवेयर नहीं आता था। तो जब हम उनको एक वेबसाइट बना रहे थे तो अच्छा ये ड्रॉप डाउन भी पॉसिबल, अच्छा सर्च भी कर सकते हैं, तो they were amazed because they because वो किसी और बैकग्राउंड से आए हैं। तो जब तक हम नहीं बताएंगे, इंजीनियर्स नहीं बताएंगे कि ये ये हो सकता है, ऑब्वियसली जैसे ही उन्हें कुछ नया दिखेगा तो चेंज ऑटोमेटिकली आएगा, इनोवेशन आएगी। तो responding to change with the customer is preferred over following a plan कि कॉन्ट्रैक्ट मत करो, चलो हम कस्टमर के साथ मिलके बात करते हैं। और सॉफ्टवेयर is software ऐसी चीज़ है जो कंट्रोल जेड हो जाती है। कंट्रोल जेड का मतलब आपका कुछ भी वेस्ट नहीं होता। अगर कोई आपके पास आके बोले अरे ये स्क्रीन नहीं चाहिए, दूसरी स्क्रीन चाहिए, कलर चेंज करना है, आप कंट्रोल जेड करोगे, कलर चेंज कर दोगे और हो जाएगा। एफर्ट लगेंगे पर हो जाएगा, पॉसिबल है, वेस्ट नहीं आएगा, कोई फिजिकल मटेरियल वेस्ट नहीं होगा। कंस्ट्रक्शन में अगर कोई आके बोले मुझे सेकंड फ्लोर नहीं चाहिए, ये गंदा कलर है, तो आपका कितना सारा पैसा जाएगा उसे हटाने में, कलर को फिर नया लगाने में। It is lot of manual effort plus product wastage. वो agile में नहीं है, वो सॉफ्टवेयर में नहीं है।
सो, ये thought process for software is very well suited और इसको अडॉप्ट किया बहुत सारी over a period of time आप देखेंगे सेफ आ गया स्क्रम आ गया एक्सट्रीम प्रोग्रामिंग आया um, आप एसीपी देखो डिसिप्लिन्ड एजाइल सो बहुत सारी स्ट्रीम्स निकली विद दी कॉमन थॉट्स ये जो कॉमन थॉट है ये एजाइल मैनिफेस्टो का कॉमन थॉट है। तो हम आज के आज के इस पॉडकास्ट और वीडियो में सिर्फ यही बताएंगे कि क्या क्या कॉमन है थॉट प्रोसेस क्या है। सो लेट्स अंडरस्टैंड सो पहला जो सबसे बेसिक थॉट प्रोसेस है वो है टाइम बॉक्स का। टाइम बॉक्स क्या होता है? सी हम प्रेडिक्टिव में क्या करते हैं? अगर आपको लेट्स से एक बिल्डिंग बनाना है तो आप किसी कॉन्ट्रैक्टर के पास जाओगे, उसको कहोगे ये ये मेरी स्पेसिफिकेशन है, दो फ्लोर बनाने हैं, चार उसके अंदर रूम्स बनाने हैं, ब्लूप्रिंट होगा, ये होगा, वो होगा, और मुझे कितने दिन में बन जाएगा। सो हम एस्टिमेट करते हैं कि कितने दिन लगेंगे, फिर हम एस्टिमेट करते हैं कितने पैसे में बनेगा। इधर हम क्या बोल रहे हैं कि सॉफ्टवेयर में ऐसे हम एस्टिमेट नहीं करेंगे क्योंकि रिक्वायरमेंट तो कभी पता ही नहीं है। वी आर सेइंग कि चेंज होती रहेंगी रिक्वायरमेंट। तो हम लोग क्या बोल रहे हैं कि हम टाइम बॉक्स करेंगे। टाइम बॉक्स का मतलब समझ लेते हैं। टाइम बॉक्स का मतलब है और स्क्रम बोलता है कि आप है ना किसी भी चीज़ को दो से चार हफ्तों में ख़त्म कर लो, दैट्स द आइडियल टाइम. तो इसका क्या मतलब हुआ? टू वीक्स, और ज़्यादातर टू वीक्स बोलते हैं मोस्ट ऑफ द मेथडोलॉजीज़. तो दो वीक में क्या कर सकते हैं आप, हम डिसाइड करेंगे कि दो वीक का टाइम बॉक्स है, इस दो वीक में हम क्या क्या कर सकते हैं वो हम डिसाइड करेंगे कस्टमर के साथ मिलके। और हम लोग बिकॉज अंडरस्टैंड रिक्वायरमेंट चेंज है, तो जो जो रिक्वायरमेंट हम वेट नहीं कर सकते रिक्वायरमेंट को क्लोज होने का। हम क्या करेंगे, जो जो रिक्वायरमेंट छोटी भी है जिसमें ज़्यादा क्लैरिटी है उसको हम लेंगे, मेरी टीम काम करेगी, दो हफ्तों में हम लोग कुछ ना कुछ प्रोडक्ट बना के देंगे, स्क्रीन बना दिया, कुछ फंक्शनैलिटी बना दी, तो हम कुछ बनाएंगे दो हफ्तों में। ना with in those two weeks जब कस्टमर उसको देखेगा, जो प्रोडक्ट बनेगा, जो भी स्क्रीन बनेगी या एप्लीकेशन बनेगी, जब कस्टमर देखेगा उसको कुछ आइडियाज़ आएंगे, कुछ नए विचार आएंगे, तो वो बोलेगा फिर से यहाँ चेंज करना है, ये चेंज करना है। तो फिर हम लोग उसके बाद में फिर दो वीक में कुछ और देंगे और उसको on top of those features देंगे, इंक्रीमेंट करेंगे, कुछ नया उसी के ऊपर बनाएंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ, कस्टमर को वेट नहीं करना पड़ेगा कि हम लोग तीन महीने में कुछ डिलीवर कर रहे हैं, चार महीने में डिलीवर कर रहे हैं और हम वेट कर रहे हैं रिक्वायरमेंट साइन साइन ऑफ होने का या कुछ। हम बोल रहे हैं कस्टमर आप आराम से रहो, कोई टेंशन नहीं है, आपकी जितनी रिक्वायरमेंट है आप हमें बताओ, हम थोड़ा सा आपके साथ कोलेबरेट करेंगे और हम टाइम बॉक्स बना लेंगे कि दो हफ्तों में हम दे रहे हैं। Generally the rhythm of the agile team कि दो हफ्ते में देंगे या तीन हफ्ते में देंगे, तो जनरली दो हफ्ते एक्सेप्टेबल होते हैं सबको। सो टू वीक्स हम क्या क्या देंगे आपको वो हम डिस्कस कर लेंगे जब भी हम आइट्रेशन शुरू करेंगे। आइट्रेशन सोचो एक छोटा फेज़ है, जैसे हम फेज़ वाइज रोल आउट करते हैं तो फेज़ के लिए कोई ये नहीं होता कि ड्यूरेशन इतनी होगी, फेज़ में जो स्कोप होता है उसके हिसाब से हम एस्टिमेट करके ड्यूरेशन लगाते हैं। पर इसमें हम क्या कहेंगे कि ये फेज़ फिक्स्ड टाइम बॉक्स का है, um, इसके अंदर we call that phase as iteration. Iteration है, ये दो वीक की है, इसमें हम क्या क्या कर सकते हैं ये हम आपके साथ मिलकर डिस्कस करेंगे। So let's understand, time box is a previously agreed period of time during which a person on team works steadily towards completion of some goal, rather than allow work to continue until the goal is reached, जो हम लोग प्रेडिक्टिव में करते हैं। The time box approach consists of stopping the work when the time limit is reached and evaluating what was accomplished. Very very simple. तो हम लोग बोलते हैं ये दो वीक हमने फिक्स्ड कर दिए, हम क्या क्या कर सकते हैं ये हम कस्टमर से डिस्कस करेंगे, और जब दो वीक हो गए तो हम रुक जाएंगे, all my team gonna stop the work. फिर हम रिव्यू करेंगे क्या क्या हुआ, कितना काम ख़त्म हुआ, और फिर हम एस्टेब्लिश करेंगे कि हमारी वेलोसिटी कितनी है। वेलोसिटी मतलब हम कितना काम कर सकते हैं दो वीक के अंदर, गिवन that कि मेरी टीम में सात लोग हैं, दस लोग हैं, उसके हिसाब से। सो, um, अभी अगेन मैं दोबारा बताऊंगी इस कॉन्सेप्ट को, थोड़ा सा मुश्किल है प्रेडिक्टिव वालों के लिए सोचने के लिए। तो प्रेडिक्टिव में क्या होता था, हमारा स्कोप कांस्टेंट होता था और हम एस्टिमेट करते थे स्केड्यूल के लिए और कॉस्ट के लिए। तो स्कोप फिक्स्ड है और फिर हम एस्टिमेट करें क्या इसका, अम, किस किस टाइम पे बनाएंगे, तो हमारा, अम, स्केड्यूल बनता था, गो लाइव हम डिक्लेयर करते थे, और कॉस्ट कितने पैसों में बनाएंगे, this was fixed. अभी क्या हुआ एजाइल में थॉट प्रोसेस थोड़ा सा चेंज हो गया। हमने कहा टाइम फिक्स्ड है, This is fixed. कितना फिक्स्ड है? Two weeks, three weeks, whatever your organization says. आप जनरली ना ऑर्गेनाइजेशन में जब भी कोई ऑर्गेनाइजेशन agile methodologies अडॉप्ट करने वाली होती है तो वो एक कोर ग्रुप बना देती है, agile scrum masters, agile excellence group, कुछ भी नाम से। तो वो सारे के सारे देखते हैं कि कहाँ पे क्या क्या प्रैक्टिसेस हैं, और जनरली हर एक ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से थोड़ा बहुत मॉडिफाई करके अपनी agile अप्रोच बनती है। तो स्क्रम मास्टर आपका agile अप्रोचेस और agile methodologies for the organization वो बनाते हैं, और वही लोग जाके फिर ट्रेनिंग देते हैं, इवेंजुलाइज करते हैं, हेल्प करते हैं सारी agile टीम को, ताकि कॉन्सेप्ट पता रहे, people work towards that concept. So time is fixed, और हम एस्टिमेट किसके लिए करते हैं कि कितना काम हम कर सकते हैं इस इतने टाइम में। तो हम एस्टिमेट स्कोप के लिए करते हैं कि इस इतने टाइम में हम क्या-क्या काम कर सकते हैं। कॉस्ट का क्या, कॉस्ट को एस्टिमेट करते हैं हम क्या। अब बंदे जनरली agile टीम में फ्लैट टीम होता है, उतने ही बंदे रहते हैं। The rule of agile team is seven plus और माइनस टू पीपल। इसका मतलब कितना हुआ, पाँच से लेके नौ, अम, नौ बंदे, थोड़े ज़्यादा भी हो सकते हैं, दस ग्यारह, बट फ्लैट स्ट्रक्चर होता है। And you generally seen observe कि आप इससे ज़्यादा लोग मैनेज नहीं कर सकते इफ़ेक्टिवली। तो छोटी टीम रहेगी तो बेटर रहेगा, और five to nine is a excellent set of people who can work together. तो क्योंकि मेरी, मुझे ख़रीदना भी ज़्यादा कुछ नहीं है, मेरे बंदे भी सेम है, स्किल सेट भी जनरली सेम है, तो कॉस्ट को हम लोग जब भी agile जाते हैं तो हम लोग कॉस्ट को कैलकुलेट एक्टिवली नहीं करते हैं। हम लोग कॉस्ट कैलकुलेट करते हैं बाद में कि टोटल कितना टाइम और पैसा लगा ये गोल अचीव करने में, बट एक्टिवली हम लोग ऐसे you know हर हर हफ्ते हम लोग कॉस्ट के कंपोनेंट को डैशबोर्ड में नहीं लिखते हैं। सो हम क्या एक्टिवली मॉनिटर करते हैं, प्रोग्रेस कितना हुआ, कितना काम ख़त्म हो गया दो वीक के अंदर। तो agile टीम के, agile टीम और जो थॉट प्रोसेस है बहुत सिंपल है, उसमें छोटे मोटे रोल हैं, तीन चार आर्टिफैक्ट हैं, तो वो हम देख लेते हैं। रोल क्या क्या है। एक रोल है प्रोडक्ट ओनर, फिर टीम मेंबर्स और फिर स्क्रम मास्टर। तो मैप कर लेते हैं प्रेडिक्टिव में। टीम तो टीम ही है, जो हमारी टीम होती थी जो काम करती है। People who does the work, they have capability to do the work, that's my team members.
प्रोडक्ट ओनर कौन है? अभी बोल रहे हैं agile में कि हम लोग कोलैबोरेट करेंगे कस्टमर के साथ। तो आपका जो प्रोडक्ट ओनर है, आप सोचिए, I give you so I give you some scenarios. अभी क्या हुआ, there was an era जब हम लोग after World War Two we were working, we were trying to optimize operations, हमने ऑपरेशंस ऑप्टिमाइज़ किए। उसके बाद में प्रोजेक्ट्स आए, हम नया काम करने लगे। Currently this is an era जब हम लोग प्रोडक्ट्स पे काम कर रहे हैं, हम ऑप्टिमाइज़ कर रहे हैं किसी भी चीज़ को। तो आप देखिए आपके चारों तरफ कितने प्रोडक्ट्स हैं, Excel, M S Word, Zoom, all of these are product. Even lift जिसमें आप आते हो वो भी एक प्रोडक्ट है, कंपनी एक प्रोडक्ट बना रही है कंज्यूम करने के लिए। तो um, जब भी हम लोग प्रोडक्ट्स बनाते हैं तो there has to be somebody जो ये सोच पाए कि मेरे कॉम्पिटिटर्स का प्रोडक्ट क्या है, मेरे प्रोडक्ट में यूएसपीज़ क्या है, यूनिक सेलिंग प्रपोजिशन, कोई और कस्टमर या यूज़र मेरा प्रोडक्ट क्यों खरीदेगा बजाय दूसरे कॉम्पिटिटर से। तो ये प्रोडक्ट ओनर का रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होता है? मार्केट एनालिसिस। अगर आप कैप्टिव ऑर्गेनाइजेशन में काम करो, कैप्टिव बोले तो जो ऑर्गेनाइजेशन अपने लिए काम करती है। For example product owner sits within Microsoft for Excel, for any other product you think of. Microsoft के जितने भी प्रोडक्ट है उनका प्रोडक्ट ओनर बैठा है माइक्रोसॉफ्ट में, यूएस में बैठा है। तो वो क्या करता है, उसका काम क्या है, वो पहले कॉम्पिटिटर एनालिसिस करता है, पहले नहीं मतलब करता ही रहता है क्या क्या कॉम्पिटिटर्स लॉन्च कर रहे हैं। फिर जो भी प्रोडक्ट मार्केट में है, एक्सेल मार्केट में है, आप जब भी काम करते हो कई बार क्रैश होती है ना वो, तो क्रैश होके वो डिफेक्ट्स कहीं पे लॉक करती है। तो वो डिफेक्ट्स कहाँ से आ रहे हैं, कितने आ रहे हैं, कौन सी मशीन से आ रहे हैं, is there some, फिर वनरेबिलिटीज़ कहीं पे, you know security attack and patches, so bugs होते हैं, सिक्योरिटी या वनरेबिलिटीज़ होती हैं। और फिर गवर्नमेंट भी रेगुलेशंस कुछ डालती रहती है कि आप यूज़र डेटा नहीं स्टोर करोगे, ये नहीं करोगे, and all of that. And then there are some features which you really want to develop over a period of time. So ये सारी चीज़ें प्रोडक्ट ओनर एनालाइज करता रहता है और वो डालता रहता है अपने प्रोडक्ट बैकलॉग में। प्रोडक्ट बैकलॉग मतलब मुझे ये ये काम करना है, ये वाला फीचर जाना है, ये सिक्योरिटी पैच जाना है।
ये डिफेक्ट सबसे ज़्यादा आ रहा है एक्सपी मशीन्स पे, इधर काम नहीं कर रहा, ये यूज़र बेस का ये ये रिक्वायरमेंट है एंड सो ऑन। सो एक list of features, list of PBI item, product backlog items, आप उनको सिर्फ फीचर्स नहीं बोल सकते क्योंकि वो डिफेक्ट्स भी हैं उसमें, सिक्योरिटी रेगुलेशंस भी हैं। तो इसको हम बोलते हैं प्रोडक्ट बैकलॉग, और इसमें जितने भी आइटम्स हैं उनको बोलते हैं प्रोडक्ट बैकलॉग आइटम्स, PBI। आप ये टर्म याद कर लीजिए, PBI। तो वो एक रखता है अपने हिसाब से प्रोडक्ट ओनर। उसका काम क्या है? Analyse the entire competitor world, analyse what's going on, कितने डिफेक्ट्स आ रहे हैं, गवर्नमेंट क्या रेगुलेशन रख रही है, और वो अपना कि क्या क्या काम करना है, प्रोडक्ट रोड मैप बनाता है। अब प्रोडक्ट रोड मैप क्या है मैं आपको दिखाऊंगी। प्रोडक्ट रोड मैप एक हाई लेवल पे कि मुझे क्या क्या चीज़ें लाइव करनी है over a period of time, कि हम छः महीने में ये काम कर लेंगे, दस महीने में ये काम कर लेंगे एंड सो ऑन। तो हम माइक्रोसॉफ्ट 365 ये ये रीजन में लॉन्च कर देंगे। ये ये बड़ी स्ट्रैटेजी एक रोड मैप पे हो तो टीम बहुत मोटिवेटेड होती है कि हाँ हम लोग ये विजन है, हम ये अचीव करने वाले हैं। तो प्रोडक्ट ओनर दो चीज़ करता है, एक विजन क्रिएट करता है टीम के लिए ताकि टीम मोटिवेटेड रहे, और विजन तो क्रिएट हो गया हाई लेवल पे, पर टास्क क्या क्या है या PBIs क्या है वो मेंटेन करता है, और सब लोगों के साथ मिलके उसकी प्रायोरिटी भी चेक करता है कि सबसे पहले क्या जाना चाहिए, उसके बाद क्या होना चाहिए। वो मैं बताऊंगी कि कैसे होता है। तो प्रोडक्ट ओनर का काम है प्रोडक्ट कैसे बिकेगा, क्या विजन है, किस लिए बिकेगा, और इंश्योरिंग कि वो सारा काम प्रोडक्ट टीम करे है। वो प्रोडक्ट ओनर का रिस्पॉन्सिबिलिटी है। बड़ा आदमी है या बड़े बड़े लोग हैं, you can have a female also there. Team का क्या काम है? टीम काम करती है, प्रोडक्ट ओनर से बात करती है क्या क्या प्रायोरिटी आइटम्स हैं, दो वीक में क्या कर सकते हैं, उसको सेलेक्ट करके शेक हैंड करके वो काम करती है। अब बचा third role, this role is called scrum master. याद है आपको एक प्रोजेक्ट मैनेजर था प्रेडिक्टिव में? प्रेडिक्टिव प्रोजेक्ट मैनेजर क्या करता है? वो मैनेज करता है, वो प्लान करेगा, टीम को डायरेक्ट करेगा, क्योंकि टीम का स्किल सेट कम था, आपके पास ब्लू कॉलर वर्कर्स थे। अभी क्या हुआ, एजाइल मैनिफेस्टो लिखा सॉफ्टवेयर वालों ने और कहा कि हमें प्रोजेक्ट मैनेजर नहीं चाहिए, हमें डिक्टेटर नहीं चाहिए, हमें जो चाहिए वो चाहिए सर्वेंट लीडर। अगर हमें कुछ नहीं आता वो हेल्प करे, मुझे पता नहीं है कि ये फ़ाइल कैसे मूव करती है, मुझे एक प्रिंटर चाहिए, मेरे पास टाइम नहीं है प्रिंटर के लिए डॉक्यूमेंट बनाने का और उसे अप्रूव कराने का, तो कौन करेगा? स्क्रम मास्टर मेरी हेल्प करे। मेरे पास कोई भी अड़चन आ रही है काम करने, वॉर रूम बुक नहीं हो रहा, कौन करेगा? सर्वेंट लीडर। मेरा टाइम बहुत बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल है because I am doing coding, so I need somebody who has other connects, better governance, communication जिसका अच्छा हो, क्योंकि ये सॉफ्टवेयर वाले आई सी वर्कर्स हैं, आई सी is individual contributors, वो अकेले बैठ के um, कानों में अपने गाने लगा के काम कर रहे हैं, तो कोई तो कोई कम्युनिकेट करेगा क्या काम हो रहा है, कितना हो रहा है, तो उसको किसका काम है? स्क्रम मास्टर का। So scrum master in a way project manager is change to scrum master, but the idea is this scrum master, जो ये स्क्रम मास्टर है, ये लोगों को मेंटोर करे, फैसिलिटेट करे, डिक्टेट ना करे और सर्वेंट लीडर की तरह काम करे। सो, हमारे पास तीन रोल हैं, product owner, development team, scrum master. आप ये लेट्स प्ले बुक से कर लीजिएगा, pass P M P in twenty one days या pass C A P M in twenty one days if you want to buy the book. और अगर आपको कोर्स करना है तो आप कविता शर्मा डॉट नेट पे जाके ये P M P C A P M online course ले सकते हैं और ये सब क्वेश्चंस कर सकते हैं। You will also get access to the videos which I am speaking, detailed videos. तो लास्ट चीज़ एजाइल में आर्टी लास्ट लास्ट नहीं सेकेंड लास्ट चीज़ आर्टिफैक्ट्स होते हैं। आर्टिफैक्ट्स मतलब डॉक्यूमेंट्स। कितने डॉक्यूमेंट हैं, अब यहाँ पे हम बात नहीं कर रहे प्रोजेक्ट प्लान की बात नहीं कर रहे, हम लोग मैनुअल्स की बात नहीं कर रहे, वो बोल रहे हैं ये हम कम से कम रिमेंबर डॉक्यूमेंटेशन कम बनाएंगे, कोडिंग ज़्यादा करेंगे। तो टिपिकली तीन आर्टिफैक्ट्स हैं। एक क्या है, product backlog. Remember product backlog कौन कौन on who is the owner of product backlog? Remember that? Product owner. Sprint backlog, ये एक नई टर्म आई है स्प्रिंट बैकलॉग, ये हम बात करेंगे क्या है। और फिर लास्ट में शिपेबल प्रोडक्ट और इंक्रीमेंट, ये भी नई टर्म है। So let's see product backlog के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले प्रोडक्ट बैकलॉग है क्या? मैंने आपको बताया था प्रोडक्ट बैकलॉग कौन ओन करता है, हमारा प्रोडक्ट ओनर। और क्या क्या लिखा होता है उसमें, यूज़र स्टोरीज़ लिखी हैं, मतलब फंक्शनैलिटीज़। यूज़र स्टोरीज़ क्या होती हैं वो मैंने डिटेल में बताया किसी वीडियो में।
um, सारी रिक्वायरमेंट डिफेक्ट्स और वनरेबिलिटीज़, गवर्नमेंट रेगुलेशन, वो सब होता है। तो प्रोडक्ट बैकलॉग ग्रूमिंग करके एक एक्सरसाइज होती है जो कौन करता है? प्रोडक्ट ओनर करता है। किसके साथ? वो बैठ जाता है बिजनेसेस के साथ, डेवलपमेंट टीम के साथ, और भी अगर उसे किसी एस एम ईज़ के साथ बैठना, वो मीटिंग करता रहता है और एक फीचर को, एक एक आइटम को पकड़ के उसे डिटेल आउट करता रहता है। डिटेल आउट क्यों करता है? ताकि जब डेवलपमेंट टीम उसे क्वेश्चन पूछे रजिस्ट्रेशन पेज में कौन कौन से फील्ड्स होएंगे, आपको ड्रॉप डाउन चाहिए या सर्च बॉक्स चाहिए इधर, तो उसको ये डिटेल पता होनी चाहिए। आपको पेमेंट गेटवेज कौन कौन से चाहिए, तो उसे पता होना चाहिए। तो वो क्या करेगा, मार्केट रिसर्च करेगा, डिटेल डाउन करेगा। तो फाइनली ग्रेन्ड, जिसकी जिसमें ज़्यादा हमें डिटेल्स हैं वो हम लोग प्रोडक्ट ओनर उसको ऊपर रखेगा, पीबीआई आइटम्स को, जो एम्बिगुअस है, जो बड़ा यूज़र स्टोरी है या एपिक्स बोलते हैं, जो बहुत बड़ा फीचर है, वो हम नीचे डाल देते हैं क्योंकि उसको अभी हमें क्लैरिटी चाहिए। डब्ल्यू पी एस आइटम को हमें और these are, अगर आप कंपेयर करोगे इसे प्रेडिक्टिव से, तो if you look at W B S items as a whole, W B S divided into further smaller units, um, it's exactly like that. Product backlog में जो यूनिट्स हैं वो पी बी आई आइटम्स हैं। तो प्रोडक्ट बैकलॉग ग्रूमिंग में क्या करते हैं हम लोग, प्रोडक्ट ओनर बैठता है और कुछ आइटम्स को कभी डिलीट कर देता है कि अब ये ज़रूरत नहीं रही, ये आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट चला गया, फाइव जी रोल आउट की जगह अब सिक्स जी कर देते हैं डायरेक्टली, ये अब होगा ही नहीं। चीज़ों को डिटेल आउट करेगा, रिफाइन करेगा, रिप्रायोरिटाइज नीचे से ऊपर डालेगा कि ये ज़्यादा customer database, if there is a request to scrub that, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी है, गवर्नमेंट रेगुलेशंस है, तो उसको ऊपर डालेगा उसको कि अभी करना है। और um, ऐसे करके जो बहुत इंपॉर्टेंट है या वैल्यूएबल आइटम्स हैं प्रोडक्ट के चलने के लिए, प्रोडक्ट के यूसेज के लिए, वो हम ऊपर कर देते हैं अलॉन्ग विद द कंडीशन कि ये क्लियर uh, है। और जो नॉन क्लियर आइटम्स हैं, बड़े आइटम्स हैं, एम्बिगुअस आइटम है, वो ऑटोमेटिकली नीचे आते रहते हैं प्रोडक्ट बैकलॉग में। सीधे Excel, think like Excel, Excel में हम लोग ऐड करते रहेंगे और उसको ऊपर नीचे ऊपर नीचे जो भी क्लैरिटी है उससे सॉर्ट आउट कर लेंगे। कौन करेगा ये? Who is the owner? Product owner की रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये। सो ग्रूमिंग कब कब होता है उसकी मर्ज़ी है, वो महीने में दो बार करे, हफ्ते में दो बार करे, किसके साथ करेगा अगेन ही और she needs to decide.
तो जब भी प्रोडक्ट बैकलॉग आइटम्स की बात होती है, शुरू के जो आइटम्स हैं, क्योंकि मुझे बताना है अपनी डेवलपमेंट टीम को, तो वो डेफिनेशन ऑफ रेडी होने चाहिए। They should be ready to be picked up and constructed. Picked up and constructed मतलब अगर क्वेश्चन क्लैरिटी क्वेश्चन आता है डेवलपर से तो मेरे पास आंसर्स होना चाहिए। तो example of D O R is invest criteria. हम लोग जनरली हर एक पी बी आइटम को देखते हैं और बोलते हैं is it ready by the definition of invest. Invest का क्या मतलब हुआ, हर एक पी बी आइटम को देखते हैं। I stand for is it independent, ये और दूसरे से कहीं पे ऐसा तो नहीं है कि मैं ये काम तभी कर पाऊँगा जब वो काम होगा, तो पहले आप दूसरा काम करो ना जो पहले हो चुका है, अदरवाइज़ आप वेट ही करते रहोगे, वो काम नहीं होएगा और आपका ये वाला काम भी नहीं होगा, टू वीक्स ऐसे ही निकल जाएंगे। So the first one is, is this story और P B I item independent of other items. N stand for negotiable. Negotiable मतलब अगर वो डेवलपर आपका बोलता है कि चार फील्ड की जगह तीन रख लो, इसमें प्रॉब्लम है, नहीं कर सकता या कुछ प्रॉब्लम हो रही है, तो you as a product owner should be able to leave room कि हाँ नेगोशिएशन कर सकते हैं, थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं। आपको आपका एटीट्यूड होना चाहिए और पीबीआई में ये गुंजाइश होनी चाहिए, आप थोड़ा इधर उधर छोड़ दो, ज़्यादा स्ट्रिक्ट ना हो। We stand for valuable. अगर कुछ भी काम मेरे डेवलपर्स कर रहे हैं तो is it worth investing that much of time. ये अभी दो हफ्ते बाद कंज्यूमर के पास जाएगा, is it a good investment of our time, so is it valuable. Estimatable, मेरी टीम इसको इतना क्लैरिटी है कि इसको एस्टिमेट कर पाए कितने फील्ड हैं, कितनी लाइंस लिखी जाएंगी, it should be estimatable. अगर एम्बिगुअस होगा तो नहीं एस्टिमेट कर पाओगे आप। स्मॉल छोटा होना चाहिए, दो वीक की आइट्रेशन है ना, तो टीम को दो वीक के अंदर करना है। अगर आप बहुत बड़ा ले आए payment gateways with UPI, with that, with that, तो मुश्किल हो जाएगा, नहीं कर पाएंगे। तो आपको छोटा छोटा कि payment gateway enable, definition etcetera, छोटा, can you divide into smaller PBI item, so small enough. And T is it should be testable. अगर आप कस्टमर ऐड कर रहे हो तो डेटाबेस में वो कस्टमर ऐड होना चाहिए। How do you test it कि it is available, so testable. So invest criteria मतलब मेरे जितने भी पीबीआई आइटम्स हैं, are they ready to be picked up by my development team, that's the invest criteria.
फिर स्प्रिंट बैकलॉग स्प्रिंट बैकलॉग क्या होता है? मेरी टीम दो वीक तक काम करती है। अभी क्या है? प्रोडक्ट बैकलॉग है। उसमें क्या है? बहुत सारे आइटम्स हैं पीबीआई आइटम्स बट मेरी टीम सारे पीबीआई आइटम पे तो काम नहीं करेगी। तो जो एक स्प्रिंट प्लानिंग मीटिंग होती है, अभी हम पढ़ने वाले, पढ़ेंगे, ये स्प्रिंट प्लानिंग मीटिंग में हम डिस्कस करते हैं कि कौन कौन से आइटम्स हम इसको कर सकते हैं दो वीक के अंदर। तो we select the items from the PBI subset of product backlog. Subset क्यों? क्योंकि हम प्रोडक्ट बैकलॉग से ही उठाएँगे ना डीओआर सबसे ऊपर वाले आइटम डिस्कस करेंगे, कुछ छोड़ देंगे, कुछ पिकअप कर लेंगे बेस्ड ऑन मेरी टीम को क्या क्या are they comfortable is it valuable so वो डिस्कस करके हम लोग ये टीम के लिए बोलेंगे अच्छा मैं ये चार आइटम्स कर सकता हूँ। मेरी टीम हमारे हम लोग सो पूरी टीम डिसाइड करती है, हम लोग ये चार पीबीआई आइटम्स करेंगे। तो वो चार पीबीआई आइटम्स वो आइट्रेशन के जो टाइम बॉक्स है उसको बोलते हैं आइट्रेशन। वो दो वीक का iteration one, iteration two and so on. So iteration one में चार हम लोगों ने कहा कि ये वाले हम लोग पीबीआई आइटम्स करने वाले हैं, तो उसको कहीं रखेंगे ना ताकि हम the development team can track that कि हमने किया है कि नहीं किया। तो वो उठा के उन चार आइटम्स को एक छोटी फाइल बनती है, उसको बोलते हैं स्प्रिंट बैकलॉग। ये स्प्रिंट बैकलॉग को हम ट्रैक करते हैं कि हमने कितना काम कर लिया, कहाँ पे कितना प्रोग्रेस है and so on. Idea is कि जब स्प्रिंट ख़त्म हो तो सारे के सारे स्प्रिंट बैकलॉग के आइटम कंप्लीट हो, क्योंकि हमने डिसाइड किया था ना हम करेंगे, हमने हैंडशेक किया था। तो product backlog and sprint backlog का रिलेशनशिप क्या है? अगर आप सेट्स देखते हो, गैन कौन से चार्ट होते हैं जो गोल गोल होते हैं, तो sprint backlog is sub part Venn Venn chart. तो वेन चार्ट के अंदर स्प्रिंट बैकलॉग एक छोटा सा गोला होगा प्रोडक्ट बैकलॉग का बड़े गोले के अंदर, तो it is subset of product backlog. Okay, what is an increment? So increment is, हमने पढ़ लिया प्रोडक्ट बैकलॉग क्या है, प्रोडक्ट ओनर इसको ओन करता है। स्प्रिंट बैकलॉग का ओनर कौन है बताएँ, लॉजिकली स्पीकिंग कौन होना चाहिए स्प्रिंट बैकलॉग का ओनर?
The development team. So development team is the owner of sprint backlog. और फिर लास्ट आर्टिफैक्ट है वो है इंक्रीमेंट, और इसको बोलते हैं shippable product. What is this? जब इंक्रीमेंट के बाद कुछ काम मेरी टीम ख़त्म कर लेती है, वो काम क्या होगा, प्रोडक्ट आएगा ना निकल के, या तो वेबसाइट आएगी, वेबसाइट का एक पेज आएगा, या एप्लीकेशन का कोई फीचर आएगा, या कोई सर्विस आएगी। सो that product जो हम लोग बनाएँगे एज अ डेवलपमेंट टीम, उस प्रोडक्ट को दो वीक के बाद कोई ना कोई चेक करने आएगा, देखने आएगा, उसको हम बोलते हैं शिपेबल प्रोडक्ट। वो वो शिपेबल होना चाहिए। शिपेबल का मतलब क्या है? एरर्स नहीं होने चाहिए, आम, काम करना चाहिए, और अगर ज़रूरत पड़े वेबसाइट पे उसे डालने का या उसे पुश करने का ऐप स्टोर पे, हम कर पाएँ, इतने एरर्स नहीं होने चाहिए। तो it is also called increment. Increment क्यों बोलते हैं उसे? आइट्रेशन टू पे हम आइट्रेशन वन के फीचर्स को नहीं भूल जाएँगे, हम उसके ऊपर काम करेंगे। तो आइट्रेशन वन के फीचर इंटैक्ट होंगे, उसके ऊपर आइट्रेशन टू के फीचर्स होंगे। तो फीचर वन टू थ्री अगर हमने आइट्रेशन वन में डेवलप किए थे, तो आइट्रेशन टू के अंदर फीचर वन टू थ्री भी काम करना चाहिए और फीचर फोर फाइव सिक्स भी काम करने चाहिए। So that is why it is called increment. तो तीन आर्टिफैक्ट हो गए, product backlog, sprint backlog and increment. Now we talk about the last thing of, and ये जो मैं बता रही हूँ ये ब्रॉडली स्क्रम से आया है। Scrum is adopted by at least seventy percent of agile users. तो स्क्रम में क्या है, तीसरी चीज़ है स्क्रम इवेंट्स। इवेंट्स क्या होते हैं? जो जो हम लोग मीटिंग करते हैं। So the first event is called sprint planning meeting, remember, जिसमें डेवलपमेंट टीम बैठेगी प्रोडक्ट ओनर के साथ और बोलेगी कि मैं क्या-क्या काम करूँ ये दो वीक के अंदर, और उसमें डिस्कशन होगा कि अच्छा ये ये आप काम कर दीजिए, और फिर एक sprint backlog at the end of this meeting identify होता है। फिर उसके बाद में इस डेवलपमेंट टीम काम करती है। Every day we do a daily stand up meeting, पंद्रह मिनट का डेली स्टैंड अप मीटिंग। क्या क्या डिस्कस करते हैं उसमें? Everybody stand and says what did I do yesterday, what is my work for today, um, are there any problems, can somebody help me, are there any risk, and we discuss that. Very short meeting, 15 minutes, um, क्योंकि कितने बंदे हैं, not more than 10, दस लोग एक एक दो दो मिनट के लिए बात करते हैं और ये डिस्कस करते हैं और प्रोग्रेस डिस्कस होता है बेसिकली।
दो वीक के बाद मेरा मेरा काम हो गया। एज्यूमिंग हम लोग करते रहे बिकॉज़ मैंने साइन अप किया था स्प्रिंट बैकलॉग के लिए, मेरी टीम रात को भी रुकेगी, काम करेगी, मैं भी रुकूँगी, रात को काम करूँगी। So after two weeks sprint outcome has to be reviewed. Outcome क्या है? शिपेबल प्रोडक्ट जो मैंने बना दिया, जो जो भी तीन चार फीचर्स हमने एग्री किए थे स्प्रिंट बैकलॉग में, वो लाइव हो गए डेवलपमेंट सर्वर पे। तो उसको देखने कोई आएगा कितना काम किया आपने, वो देखने के लिए या एक्सेप्टेंस टेस्टिंग के लिए, test from the user perspective कौन आएगा? प्रोडक्ट ओनर तो डेफिनेटली आएगा क्योंकि आपका कस्टमर वही है। वो आके चेक करेगा क्या हुआ, कितना हुआ। उसके पास कुछ क्वेश्चन मार्क भी होंगे, हो सकता है उसे आपका काम पसंद ना आए, फिर क्या करेंगे आप? उसके पास कुछ सजेशन भी हो सकते हैं आपका शिपेबल प्रोडक्ट देखने के बाद। तो आप नेक्स्ट स्प्रिंट में वही काम करना शुरू कर दोगे क्या? नहीं। Product owner based on the priority, जो भी कुछ चेंज रिक्वेस्ट आएगी या सजेशंस आएंगे, तो रिमेंबर प्रोडक्ट बैकलॉग था प्रोडक्ट ओनर के पास और उसमें पहले से कुछ आइटम्स हैं, तो प्रोडक्ट ओनर ऐड कर देगा ये नए सजेशंस या आइटम और फिर से ग्रूम करेगा प्रोडक्ट बैकलॉग को before you meet for sprint planning meeting again for next iteration. आपकी नेक्स्ट आइट्रेशन से पहले वो चेक करेगा कौन सा आइटम ज़्यादा वैल्यूएबल है, ऊपर जाएगा नहीं जाएगा। तो जब आप नेक्स्ट टाइम मिलोगे तो आप फिर से डिस्कस करोगे सारे आइटम्स जो भी प्रोडक्ट बैकलॉग में है, and based on those product backlog item the grooming, फिर से आप एक नया स्प्रिंट बैकलॉग बनाओगे। सो स्प्रिंट रिव्यू में अगर कुछ सजेशंस आते हैं, कुछ भी आता है, ये आपका काम नहीं है कि आप उसको नेक्स्ट में डिसाइड कर लो कि नेक्स्ट में हम करेंगे। कौन डिसाइड करेगा? प्रोडक्ट ओनर। कहीं से कोई भी सजेशन आता है, कौन डिसाइड करेगा कि उसकी वैल्यू क्या है, वो कहाँ कब रिलीज़ होना चाहिए? Product owner. सो अगर आपके पास कोई यूज़र आ गया, कोई और बॉस आ गया, कस्टमर आ गया, तो आप किसको रीडायरेक्ट करोगे? आप उसके साथ काम नहीं करोगे, आप उसको बोलोगे जाओ आप प्रोडक्ट ओनर के पास जाओ, उसे बताओ, वो लिख देगा प्रोडक्ट बैकलॉग में, और डिस्कशन और ग्रूमिंग के वक्त वो आ जाएगा प्रायोरिटी में। So it's not my headache, you need to go to product owner. So sprint review में क्या हुआ, प्रोडक्ट ओनर आया, कस्टमर्स आए, आके चेक किया क्या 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 डिलीवर किया है, सजेशंस किया, ब्रेनस्टॉर्मिंग किया, और वो सारे के सारे प्रोडक्ट ओनर ने लिख दिए प्रोडक्ट बैकलॉग में, और फिर से हम लोग स्प्रिंट प्लानिंग में उसे यूज़ करेंगे।
एक और मीटिंग होती है, उसको बोलते हैं स्प्रिंट रिट्रोस्पेक्टिव। ये कौन सी मीटिंग है? इसमें डेवलपमेंट टीम मिलती है, बेसिकली डेवलपमेंट टीम और स्क्रम मास्टर जनरली लगभग होता है, नहीं होता है, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। He is there to advise people. So scrum master होगा और डेवलपमेंट टीम होगी स्प्रिंट रेट्रोस्पेक्टिव में। Retrospective as you understand is to see कि हमने कैसे किया काम, what went well, what could have been better, things which were good, things which we could have done better by using creative processes. तो वो डिस्कस होता है यहाँ रेट्रोस्पेक्टिव में। अगर जो जो अच्छे से काम चल रहा है वो बेस्ट प्रैक्टिसेस हम नेक्स्ट वाले स्प्रिंट में यूज़ कर लेते हैं या नेक्स्ट आइट्रेशन में यूज़ कर लेते हैं। So sprint and iteration word goes hand in hand, so live with me on this. तो स्प्रिंट रिट्रोस्पेक्टिव में ये सब डिस्कस होता है और फिर um, वो we come out as a better team. Idea क्या है? We should improve as a team, that's why we do sprint retrospective. So let's summarize क्या क्या इवेंट्स हैं। इवेंट्स मतलब मीटिंग, चार। स्प्रिंट प्लानिंग मीटिंग क्या होता है? स्प्रिंट प्लानिंग मीटिंग में हम लोग प्रोडक्ट बैकलॉग से क्या क्या काम हम उठा सकते हैं ये टाइम बॉक्स में करने के लिए, तो हम सबसेट उठाते हैं, स्प्रिंट बैकलॉग बनाते हैं। उस मीटिंग के अंदर हम डिस्कस करते हैं, आपस में डिस्कस करते हैं, we final finalize the scope for this upcoming sprint और आइट्रेशन। डेली मीटिंग्स में क्या होता है? We update on the progress as a development team. Sprint review में क्या होता है? जो भी हमारे कस्टमर्स हैं, product owner, other customer, user group में कम, वो आके चेक करता है कि डेवलपमेंट टीम ने कितना काम किया। दे रिव्यू, सजेशंस आएँगे ऑन द प्रोडक्ट जो भी आपने बनाया है। और कौन वो सब सजेशंस वगैरह लिखेगा? प्रोडक्ट ओनर। कहाँ लिखेगा? प्रोडक्ट बैकलॉग में। तो स्प्रिंट रिव्यू में ये काम हो, होएगा। और फिर the last one is sprint retrospective. क्यों करते हैं? To improve as a team. Who is the main participant in this? The development team. So ये आपके सामने डेटा है, इसके अंदर टाइम बॉक्स है। So scrum event, sprint planning meeting आठ घंटे के लिए होती है मैक्सिमम। और कौन कौन अटेंड करेगा? आपकी आठ घंटे के लिए क्यों? आपका स्प्रिंट ही दो वीक का है ना, तो आप, आप दो दिन अगर प्लानिंग में लगा दोगे तो कितना टाइम बचेगा काम करने के लिए। So sprint planning is time boxed, आठ घंटे से ज़्यादा नहीं चलेगी। Product owner, development team, scrum master, सब लोग होते हैं इसमें। डेली स्टैंड अप पंद्रह मिनट के लिए time boxed, not more than that.
Roles to attend is only development team. Others are optional. Sprint review meeting, 4 hours, चार घंटे के लिए। कौन कौन होगा? Product owner is must, development team, scrum master, other stakeholder. Sprint retrospective 3 hours. Main roles is development team, scrum master, product owner optional. So let's do the let's play of Scrum events from the book or from kavitasharma.net. So आज बस इतना ही। हमने क्या-क्या आज डिस्कस कर लिया, स्क्रम कैसे शुरू हुआ, ओरिजिनेट कैसे हुआ, और स्क्रम के अंदर स्क्रम मैनिफेस्टो आज आप जाके देखना, सर्च ऑन स्क्रम मैनिफेस्टो कैसे बना था, किस किस ने अटेंड किया था। अगर आप उसके अटेंडीज देखोगे तो आपको पता चलेगा कि अरे कोई तो स्क्रम एक्सट्रीम प्रोग्रामिंग बुक का ओनर है, कोई अलग-अलग कंपनीज ओन करता है। Big guys they attended this and they written all these, you know the twelve principles and agile manifesto, वो आप पढ़िए आज जाके। उसके बाद में हमने डिस्कस किया concept of time box. Time box क्या है, हम कभी भी यूज़ कर सकते हैं टाइम बॉक्स कॉन्सेप्ट। आप अपने बच्चे को भी बोल सकते हो, अरे दो घंटे में तू कितना होमवर्क कर सकता है, मुझे करके दिखा। It's a very good concept, it just changes the way you think. आप अप्लाई करिए। उसके अलावा हमने क्या डिस्कस किया, um, एजाइल में क्या-क्या रोल्स होते हैं। तो लेट्स रिकैप द रोल्स। कितने रोल होते हैं? तीन। क्या-क्या है? Product owner, second development team, third scrum master. Okay, then we discuss the artifact. What are the artifact in agile? So artifact in agile is, so we have three main artifacts in agile thinking. Product backlog, who owns it? Product owner. Sprint backlogs, who owns it? The development team. And shippable product, also called increment. And we have four events. What are those events? Sprint planning event, daily meeting, sprint review, and sprint retrospective. That's it. It's very easy to go agile. Just change your thought process and start doing it. तो आज के लिए इतना ही। फिर अ, मैं नेक्स्ट वीडियो रिलीज़ करती हूँ कि अम, हम कैसे एस्टिमेट करते हैं एजाइल में, प्रोडक्ट थिंकिंग क्या है, डिज़ाइन थिंकिंग में क्या-क्या सोचते हैं, how do we prioritize the features. तो वो हम लोग नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट आने वाले वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिए इस वीडियो को, कमेंट करिए, अम, और, अम, और लोगों के साथ शेयर करिए, because then only I would know कि लोगों को पसंद आ रहा है। Thank you so much. Thank you for listening in and have a very nice day. Bye bye.